नमस्कार। आज रविवार 20 जून 2021 दुनिया भर में Father's Day मनाया जा रहा है और हमारे लिए ये सौभाग्य की बात है कि हम ये दिन अपने माता पिता के संग बना रहे हैं। पापा जी के बारे में जितना लिखना या बताना चाहूँ कम है, क्योंकि जीवन में हमने उनसे बहुत कुछ सीखा है, संयम सीखा है, कला और संगीत के तो वो आज भी प्रेमी हैं और कुछ ना कुछ करते रहते हैं। मैंने अपने जीवन में उनको यह कहते नहीं देखा कि मैं आज बोर हो रहा हूँ, मैं क्या करूँ, या मेरा मन नहीं लग रहा है, या समय व्यतीत नहीं हो रहा है, या मुझे आज इस चीज़ की आवश्यकता है, या मुझे एक गिलास पानी पिला दे, या अन्य कोई चीज़ या कोई सहायता। वह अधिक से अधिक काम स्वयं करना चाहते हैं, बल्कि सबकी हेल्प करने को भी तैयार रहते हैं, जबकि वह नब्बे वर्ष को क्रॉस कर चुके हैं। और एक बात, जब कभी भी कोई आर्टिस्टिक काम करता हूँ या कोई ऐसा काम करता हूँ जिसमें मुझे सफलता मिलती है, तो लोग पूछते हैं कि आइडिया आपके दिमाग में कैसे आया या आपने ये किस तरह से बनाया। मेरे पास उसका कोई जवाब नहीं होता था, लेकिन मुझे पता है ये गुण मैंने मेरे पापा से लिया है। अतीब मेरा बेटा, जिसने शुरू में कोई संगीत नहीं सीखा, आज वह अच्छा गिटार बजाने के साथ गाता भी है। तो समझ में आ गया कि यह गुण उसमें अपने दादाजी से ही आया है। तो आज Father's Day पर मैं और मेरा परिवार पापा को सलाम करता है, जिन्होंने हमको अच्छे संस्कार दिए, सब कुछ दिया अपने त्याग से। उनके अच्छे स्वास्थ्य के लिए भगवान से प्रार्थना करता हूँ। Happy Father's Day आप सबको। मैं तुझे सूरज कहूँ या चंदा, तुझे दीप कहूँ या तारा, मेरा नाम करेगा रोशन, जग में मेरा राज दुलारा। तुझे दीप कहूँ या तारा। हर माँ बाप की यही इच्छा होती है, हर पिताजी के लिए हर बच्चा आँख का तारा होता है। तो Happy Father's Day आप सबको एक बार। मैं अनिल श्रीवास्तव।